Hello everyone, welcome to the eighth video of this series. और आज के लेक्चर में हम लोग देखेंगे kushan empire को, लेकिन उसके पहले थोड़ा सेवन्थ लेक्चर को रिकैप कर लेते हैं। सेवन्थ जो लेक्चर हुआ था, सेवन्थ वीडियो में हम लोग ने मौर्य एम्पायर को देखा था और मौर्य एम्पायर जो 321 बीसी से लेकर 180 बीसी तक चला था। बीसी का मतलब बिफोर क्राइस्ट, ईसा पूर्व कहते हैं हिंदी में से। और मौर्य एम्पायर के जो लास्ट राजा थे उनका नाम था बृहद्रथ। बृहद्रथ को मर्डर कर दिया गया था या फिर उनका वध कर दिया था उनके ही कमांडर इन चीफ ने, जो शुंग डायनेस्टी के फाउंडर थे, जिनका नाम था पुष्यमित्र शुंगा। मौर्य साम्राज्य का जब पतन हुआ तो उसके बाद भारत पर कई सारे विदेशी आक्रमण हुए, जिनमें पहला आता है इंडो ग्रीक आक्रमण, उसके बाद शक डायनेस्टी का आता है, फिर पहलवा डायनेस्टी का आता है, उसके बाद कुषाण डायनेस्टी का आता है। तो चारों इन विदेशी आक्रमण में से सबसे इंपॉर्टेंट आक्रमण जिसका है वह है कुषाण का आक्रमण। हम कुषाण वंश इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि इसमें कनिष्क राजा आएँगे जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट राजा होंगे। मौर्य साम्राज्य के बाद मौर्योत्तर काल, मौर्य साम्राज्य के बाद जो एरा आते हैं या फिर पीरियड आते हैं वह दो भागों में बढ़ता है। एक तो वह है जो विदेशी आक्रमण होते हैं और एक जो भारत के अंदर ही आक्रमण होते रहते हैं मगध के ऊपर। तो हम लोग आज जो पढ़ रहे हैं kushan empire के ऊपर, kushan empire जो है वो एक विदेशी आक्रमण के से हुआ है जो नॉर्थ वेस्ट इंडिया के ओर से हुआ था। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं, कुषाण के बारे में पढ़ना शुरू करते हैं। तो चलिए शुरू करें। देखिए इसमें लिखा है kushan empire के बारे में क्या, the powerful empire which was established in India after the decline of the Maurya were the Kushans. देखिए लिखा है कि जब मौर्य का पतन हो गया, मौर्य एम्पायर का पतन होने के बाद जो सबसे पावरफुल एम्पायर आया मौर्य के बाद वह था kushan empire. kushan empire लेकिन कहाँ के थे? kushan empire जो है वह बिलोंग करते थे यूचे ट्राइब से। यूचे ट्राइब कहाँ पे थी? यह ऐसा कहा जाता है यूचे ट्राइब जो है वह सेंट्रल एशिया से थी। सेंट्रल एशिया कहाँ पे? सेंट्रल एशिया में देखिए यहाँ पे आपको जो मैप दिखाई दे रहा है ये मैप चाइना का है। ये चाइना कंट्री का मैप है और चाइना कंट्री में दो प्रोविंस उस वक्त थे जिनका नाम था, जिनका नाम आज जो है, आज के नाम के हिसाब से जो है वह है शीजियांग और दूसरा है कुशान। देखिए शिनजियांग नाम है और दूसरा गांसू है, सॉरी हाँ, शीजियांग, शीजियांग और गांसू। देखिए इसमें जो ये पहला दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे, यहाँ पे जो आपको ये पहला दिखाई दे रहा है ये है शीजियांग, एक्स में लिख दे रहा हूँ, और ये जो है ये जी में लिख दे रहा हूँ, ये है गांसू। ये है शीजियांग और ये है गांसू। ये शीजियांग और गांसू प्रांत को आप एक दूसरे के साथ मिला दें। देखिए मैंने यहाँ पे एक और डायग्राम बनाया है, देखिए शीजियांग इसमें लिखा है एक्स आई एन जे वाला, और यहाँ पे गांसू जो दिखाई दे रहा है, ये दोनों जो आपको दिखाई दे रहे हैं, ये दोनों जो आपको उस समय के जो प्रांत हुआ करते थे वहाँ से बिलोंग करते थे यूची ट्राइब। यूची ट्राइब यहाँ पे रहती थी, यूची कबीला, कबीला यहाँ पे रहती थी, लेकिन इनके ऊपर आक्रमण हुआ और इनसे जो सशक्त जो कबीला था उसने क्या किया, इन लोगों को यहाँ से खदेड़ दिया। इन लोगों को यहाँ से खदेड़ने के बाद देखिए यहाँ पर आपको एक मैप दिखा रहा हूँ मैं। इस मैप में मैं आपको साफ-साफ अगर बताऊँ तो ये लोग कुछ यहाँ के आसपास के थे। यहाँ के आसपास से जब इनको खदेड़ दिया गया तो ये लोग किर्गिस्तान से होते हुए ये लोग चले जाते हैं कैस्पियन सी के पास। देखिए ये है कैस्पियन सी, ये है कैस्पियन सी, सी एस मतलब कैस्पियन सी, ये कैस्पियन सी है। फिर यहाँ पर आकर ये लोग तुर्कमेनिस्तान के आज के समय में जो वर्तमान में जो तुर्कमेनिस्तान है वहाँ पे बसते हैं। यहाँ पे जब ये लोग बसते हैं तो यहाँ पर भी आक्रमण होता है। आक्रमण होने के कारण ये लोग यहाँ से भी आगे आते हैं, ईरान में यूची ट्राइब चले आते हैं, ठीक है। और ईरान से होते हुए ये लोग इंडिया में एंटर करते हैं। लेकिन यह सबसे पहले हम लोग पहले आगे क्या लिखा है नोट्स में ये जानते हैं और उसके बाद इसको समझते हैं। ये मैंने इसलिए बता दिया ताकि आपको पूरी तरह से समझ में आ जाए, ठीक है। ये कैस्पियन सी के पास चले जाते हैं यहाँ से खदेड़े जाने के बाद। ये जब खदेड़े जाने के बाद ये कैस्पियन सी के पास जाते हैं, ऐसा कहा जाता है यूची ट्राइब्स जो था, यहाँ पर जो देखिए लिखा है क्या, यूची ट्राइब्स वर नोमेड्स। देखिए जब चाइना के शिजियांग और कुषाण प्रांत से इनको खदेड़ा जाता है तो ये लोग वहाँ से निकलने के बाद चले जाते हैं डायरेक्ट कैस्पियन सी के पास में। कैस्पियन सी के पास जाके वहाँ से थोड़ा और आगे जाते हैं जहाँ पे ब्लैक सी पड़ता है। कैस्पियन सी और ब्लैक सी के पास में आज के वर्तमान समय में जो यूक्रेन है, यूक्रेन के आसपास उन्होंने अपने कबीले को और ज़्यादा बढ़ा बढ़ाया और वहाँ पे जो एरिया था जिसके अंडर में उसको वहाँ से वो लोगों ने युद्ध करके वहाँ वहाँ पर अपनी विजय प्राप्त की और विजय प्राप्त करने के बाद वहाँ पर वो लोगों ने अपना कब्जा जमाया। ऐसा कहा जाता है कि यूची ट्राइब जो था उसने पहले शाका पीपल को वहाँ से भगाया, मतलब शाका डायनेस्टी वो लोग वहाँ रहते थे, और शैदिया पर अपना कब्जा कर लिया। शैदिया देखिए यहाँ पर ऑरेंज ऑरेंज कलर में आपको दिखाई दे रहा है, ये है शैदिया। और शैदिया का जो लास्ट पार्ट है ये ब्लैक सी यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ये जो बेलो लिखा है यहाँ पर, ये जो है ये ब्लैक सी है। ऐसा कहा जाता है ये शैदिया है। शैदिया यूक्रेन जो रसिया में पहले था उसके आसपास के पार्ट में ये शैदिया टच करता है, वहाँ पर ये लोग पहले रहते थे। लेकिन बाद में यहाँ पर क्या होता है, आक्रमण होता है दूसरे कबीलों का, जिसके कारण क्या होता है यूची ट्राइब क्या होता है कमज़ोर पड़ जाती है और वहाँ से हार जाती है। और हारने के बाद ये लोग को वहाँ से खदेड़ा जाता है। तो वो लोग यूची ट्राइब वाले वहाँ से, मतलब यहाँ से पैदल आते हैं कहाँ पर, पार्थिया के पास में। पार्थिया के पास में आते हैं और पार्थिया में ये लोग अटैक करते हैं फिर से शाखा पीपल के ओर, और शाखा पीपल को यहाँ से हटाते हैं और पार्थिया पर अपना पूरा कब्जा कर लेते हैं। यहाँ पर पूरा कब्जा कर लेते हैं। पार्थिया आज के समय का ईरान है, याद रखिएगा। और ईरान से ही क्या होता है, ईरान में यूची ट्राइब जो है, यूची ट्राइब पांच भागों में बढ़ जाती है। ईरान जो है, ईरान में ही जो आज का, आज के समय पे जो ईरान है, पहले के समय वो उसका नाम पार्थिया था। वहाँ पर क्या होता है, जो यूची ट्राइब है वो पांच भागों में बढ़ जाता है, जिसमें से एक भाग जो है, उन पांचों भाग में से एक जो भाग है वह कहलाता है कुषाण डायनेस्टी। क्या कहलाता है, कुषाण डायनेस्टी। और कुषाण डायनेस्टी के जो फाउंडर होते हैं उनका नाम होता है कोजुला कैडपिसिस। उनका नाम क्या होता है, उनका नाम होता है कोजुला कैडपिसिस। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, in present day Scythia is the part of Russia and Ukraine and Parthia is an old name of Iran. देखिए यहाँ पे Scythia is the part of Russia and Ukraine जो लिखा है ये थोड़ा गलत है, रशिया और यूक्रेन से सटा हुआ यह पार्ट था, ठीक है। देखिए क्या लिखा है इसके बाद सेकंड, सेकंड जो पॉइंट है, सेकंड पॉइंट में क्या लिखा है, later the Yuezhi tribe had to leave the area Scythia due to Vasun invasion. देखिए यहाँ पर जो आपको शैदिया पार्ट दिखाई दे रहा है ऑरेंज ऑरेंज कलर में, यहाँ पे पहले ये लोग ने अपना कबीला बनाया था, लेकिन यहाँ पे वशुन नाम के ट्राइब ने जब हमला किया तो युचू ट्राइब को हरा दिया, जिसके कारण शैदिया पार्ट को छोड़ना पड़ा युचू ट्राइब को, और वो लोग वहाँ से आ गए पार्थिया में। कहाँ आ गए? पार्थिया में। और पार्थिया में आकर देखिए यहाँ पे लिखा है इन पार्थिया तो Yuezhi tribes were divided into five categories. Parthia में आकर युची ट्राइब जो है वह पांच वर्गों में बट गई, जिसमें से कुषाण डायनेस्टी एक थी और उसका जो फाउंडर था, उसका जो किंग था वह था कुजाला कुजुला कैड पिशेस, उसका नाम था कुजुला कैड पिशेस। देखिए यहाँ पे लिखा है कुजुला कैड पिशेस जो रियल फाउंडर है kushan empire का। ठीक है, आगे चलते हैं। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, the main branch of Yuezhi tribe. The main branch of Yuezhi tribe Kushan dynasty again again defeated Saka dynasty and took the control of Kapisi. देखिए जब युची ट्राइब ने यहाँ से शाका डायनेस्टी को भगाया, यहाँ से पार्थिया से साका डायनेस्टी को भगाया, तो ये लोग और आगे चले गए और आज के मॉडर्न डे में जो अफगानिस्तान है वहाँ पे जाके ये लोग बस गए। जब वो लोग ये साका डायनेस्टी वहाँ पे जाके बसी तो युची कबीले वाले क्या किए, पार्थिया को तो अपना एरिया बना ही लिए थे, ये लोग क्या किए और आगे अपने एरिया को बढ़ाना शुरू किए, अपने एम्पायर को एक्सपेंड करना शुरू किए। जब अपने एम्पायर को एक्सपेंड करना शुरू किया तो आगे फिर साका डायनेस्टी मिला और फिर से साका डायनेस्टी को हराकर वो लोगों ने क्या किया, अफगानिस्तान अफगानिस्तान जो वर्तमान समय में जिसका नाम अफगानिस्तान है उस एरिया को ये लोगों ने क्या किया, कैप्चर कर लिया। देखिए यहाँ पे लिखा है जो कपीसी है, यहाँ पे कपीसी जो लिखा है वहाँ पे क्या हुआ, जब पार्थिया से जब युची डायनेस्टी वालों ने साका डायनेस्टी को हटा दिया तो वह लोग और आगे आए और जब आगे आप जाएंगे तो वहाँ पे पड़ता है आज का वर्तमान समय का अफगानिस्तान एरिया, जिसके अंदर उस समय कपीसी नाम का एरिया था जो आज के समय का क्या है, अफगानिस्तान है। ठीक है, वहाँ पे जो शाका डायनेस्टी है वह वहाँ पर बस गई। तो यूची डायनेस्टी क्या की, जब ईरान में वो लोग ने अपना साम्राज्य स्थापित कर लिया तो उसके बाद वो लोग ने अपना एम्पायर एक्सपेंड करना समझा ज़रूरी, तो उन्होंने क्या किया, आगे और आक्रमण किया। जो अफगानिस्तान आज के समय पे है उसका नाम पहले कपिसी था, वहाँ पर वो लोग ने आक्रमण किया और कपिसी को भी क्या कर लिया, अपने अंडर कंट्रोल में ले लिया। ओके, तब देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, आगे पढ़ते हैं। कुजुल कैडपिसिस जो थे उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो कपिसी है आज के समय पे अफगानिस्तान का पार्ट जिसे काबुल कहते हैं कपिसी, उसको अपना कैपिटल बनाया और वहाँ पे अपना साम्राज्य बसाया। और वहाँ से वहाँ से कुजुल कैडपिसिस जो कुषाण रूलर थे उन्होंने अपना पहला सिक्का जारी किया और वह सिक्का क्या था, कॉपर का था। किसका था? कॉपर का था, तांबे का था। वह सिक्का किसका, किस चीज़ का था? तांबे से, तांबे से बना हुआ था। अब देखिए यहाँ पे आगे का पॉइंट क्या है, the Kushan occupied the north, northern and southern Hindu Kush mountain Area of the Oxus river modern Amu Darya in the Hindu Kush mountain region. देखिए फिर क्या लिखा है, जब उन्होंने कपेसी एरिया कब्जा कर लिया तो उसके आगे वे और बढ़े और आगे बढ़ के देखिए अफगानिस्तान के आगे एक हिंदू कुश पर्वत आता है जहाँ जहाँ से एक नदी बह, बह, बही हुई है जो अफगानिस्तान की इस वक्त की सबसे बड़ी नदी है, जिसको कहते हैं हम लोग अमुदरिया। पहले उसका नाम था अक्षु नदी या फिर ऑक्सस रिवर नाम था। ये लोगों ने क्या किया, ऑक्सस रिवर्स के आसपास और हिंदू कुश माउंटेन पे इन्होंने अपना कब्जा जमा लिया। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, यहाँ पे लिखा है during first century AD Kadphises one establish the kingdom of Kushan in the north western part of India. First century AD तक। देखिए एडी का मतलब क्या होता है ये जान लीजिए पहले। एडी का मतलब होता है in the year of Lord. AD का मतलब होता है in the year of Lord. इसका मतलब जिसमें, जिस वर्ष में जीसस क्राइस्ट जन्मे थे उसको एडी कहा जाता है, एनो डोमिनी, जिसको कहते हैं in the year of Lord. तो ये फर्स्ट सेंचुरी एडी में कैडपिसेस क्या करते हैं, वहाँ पे एस्टेब्लिश कर लेते हैं अपना किंगडम, जो आज के समय पे नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में आता है इंडिया के। देखिए इंडिया का नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट कहाँ पे है, ये देखिए यहाँ पे, ये जो आपको दिखाई दे रहा है अफगानिस्तान, हिंदुकुश रीजन, अमुदरिया, ये सब जो पार्ट आपको दिखाई दे रहा है, ये सब पार्ट किसने कब्जा कर लिया था, ये कुजुलवा कैडपिसेस ने कब्जा कर लिया था, जो north western part of India में आता है। हम लोग ने यहाँ तक इन बातों को समझ लिया। चलिए आगे चलते हैं और समझते हैं। देखिए कुजुल कैडपिसेस के बाद जो राजा बनते हैं वह उनके राजा जो होते हैं वह कुजुल कैडपिसेस के पोते होते हैं। देखिए उनके बेटे नहीं होते हैं, उनके पोते होते हैं। कुजुल कैडपिसेस के पोते होते हैं विम कैडपिसेस। वह क्या करते हैं, वह उत्तराधिकारी बनते हैं कुजुल कैडपिसेस साम्राज्य। कुजुल कैडपिसेस जो होते हैं जहाँ तक अपने साम्राज्य को फैलाए होते हैं वहाँ तक के साम्राज्य का राजा कौन बनता है, कुजुल कैडपिसेस का पोता, जिसका नाम होता है विम कैडपिसेस। विम कैडपिसेस को एक और नाम से जाना जाता था। किस नाम से जाना जाता था विम कैडपिसेस को? विम कैडपिसेस को नाम से जाना जाता था कैडपिसेस सेकंड से। विम कैडपिसेस का एक और नाम क्या था, Kadphises second. Kadphises second का साम्राज्य कब से कब तक का है, एडी सिक्सटी फाइव से लेकर एडी सेवेंटी फाइव तक। बहुत कम, बहुत छोटा सा इनका शासनकाल रहा है। Who succeeded Kadphises one conquered Punjab and Indus valley. और जो कैडपिसेस सेकंड होते हैं जिनका नाम विम कैडपिसेस होता है, ये अपने समय में दो एरिया को जीतते हैं, जो उस वक्त का पंजाब और इंडस वैली, आज के आज के वर्तमान समय का जो पंजाब और इंडस वैली है, जो आज के समय का पंजाब और इंडस वैली है, कैडपिसेस सेकंड जिनका नाम है विम कैडपिसेस, वह दो एरिया जीतते हैं जिसका नाम है पंजाब और इंडस वैली। अब आते हैं kushan empire के मेन किंग जिनका नाम होता है कनिष्का, जिनका नाम होता है कनिष्का। कनिष्का को एक और नाम से भी कहा जाता है जिनका नाम है अशोका सेकंड। कनिष्का को एक और नाम से जाना जाता है और वो नाम है अशोक सेकंड। ठीक है, चलिए आगे आपको पता चल जाएगा क्यों उनको अशोक सेकंड कहा जाता है, अशोक द्वितीय। देखिए क्या लिखा है, after the death of Kadphises second. देखिए पहला पॉइंट क्या लिखा है, after the death of Kadphises second, Kanishka जो है वह 78 से लेकर 101 एडी तक अपने राज्य गद्दी पर विराजमान हुए रहते हैं। देखिए कनिष्क जो है उनका शासनकाल कब से कब तक है? 78 से लेके 101 एडी तक। यह है tamilnadu history में लिखा है, tamilnadu history पढ़ाया जा रहा है उसके अकॉर्डिंग बताया जा रहा है। 78 एडी से लेकर 101 एडी तक वह क्या करते हैं, वह राजगद्दी पर विराजमान होते हैं। और ऐसा कहा जाता है कि वह kushan empire के सबसे मोस्ट पावरफुल किंग हैं, किंग थे। और क्या लिखा है, वह अपने राज्य को कहाँ कहाँ तक लेके जाते हैं, पाटलिपुत्र तक लेके जाते हैं। और वहाँ तक लेके जाने में किसको हराते हैं, साका सतप्रास करके एक डायनेस्टी है जिसको ये पूरी तरह से हराते हैं। और साथ ही साथ कौन सी लड़ाई लड़ते हैं, ये चाइनीज़ कमांडर से भी लड़ते हैं। Chinese commander in chief Panchao नाम का एक कमांडर है जो चाइना का होता है, उससे ये लड़ाई करते हैं। पहले एक्सपेडिशन में क्या होता है, ये हार जाते हैं। क्या होता है, ये हार जाते हैं। लेकिन जब उनसे दूसरा आक्रमण उनका होता है, किनसे, चाइनीज़ कमांडर इन चीफ पचाओ से उनका जब दूसरा लड़ाई होता है तो उसमें क्या करते हैं, चाइनीज़ के कमांडर इन चीफ को बहुत बुरी तरह हरा देते हैं। और साथ ही साथ क्या करते हैं, ये तीन जगहों पर अपना राज्य जमा लेते हैं। कहाँ कहाँ पर, काशगर, यारकंद और खोतान पर। काशगर, यारकंद, खोतान कहाँ पर आता है, देखिए चाइना में वो उसी जगह आता है जहाँ से यूची ट्राइब को खदेड़ा गया था। और यूची ट्राइब को कहाँ से खदेड़ा गया था, यूची ट्राइब को खड़े खदेड़ा गया था सिंजियांग प्रांत से। कहाँ से, सिंजियांग प्रांत से खदेड़ा गया था। उस प्रांत पे वहाँ के कुछ एरिया को उन्होंने कब्जा कर लिया था। किसने, कुषाण ने। कुषाण ने कौन, kushan empire के कनिष्क ने। किसने, kushan empire के कनिष्क राजा ने। देखिए उस जगह का क्या नाम है जिस जगह को इन्होंने अपना कब्जा जमा लिया था, उस जगह का नाम है काशगर, यारकंद और खोतान। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पर आपको मैप के द्वारा दिखाया गया है। ये देखिए चाइना का ये जो आपको पार्ट दिखाई दे रहा है, ये पार्ट क्या है, ये शिनजियांग है। और शिनजियांग के अंडर में ये जो पीला रंग दिखाई दे रहा है, देखिए यहाँ पे लिखा है यरकंद कंट्री जो दिखाई दे रहा है आपको, ये किस में है, रेड में है। ठीक है, और काशगर जो है, काशगर येलो में दिखाया, ये दिखाया है। ठीक है, काशगर येलो में दिखाया है। और ये दोनों पार्ट किसके हैं, शिनजियांग के हैं। शिनजियांग के पार्ट में देखिए काशगर येलो में है और यारकंद क्या है, रेड में है। ये दोनों पार्ट को किसने जीत लिया था, ये दोनों पार्ट को कुश, kushan empire के कनिष्क ने जीता था, जहाँ से यूची ट्राइब को खरीदा खदेड़ा गया था। ठीक है, देखिए यहाँ पर लोकेशन भी दिखाया गया है शिनजियांग में। ठीक है, और साथ ही साथ देखिए यहाँ पे क्या बताया गया है, वह अपना एक न्यू कैपिटल बनाते हैं जिसका नाम है परशुराम, जो पेशावर, पेशावर में है। पेशावर कहाँ है, पाकिस्तान में है। ठीक है, ये अपना न्यू कैपिटल बनाते हैं। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, जो कुषाण होते हैं इनके समय, kushan empire के जो राजा होते हैं कनिष्क, ये अपने समय में दो कैपिटल बनाते हैं। एक कैपिटल होता है मथुरा, एक कैपिटल क्या होता है मथुरा, और दूसरा कैपिटल क्या है पेशावर, जो आज के आधुनिक नाम है। पहले उसका नाम क्या था, उसका नाम था पुरुषपुरम। क्या नाम था, पुरुषपुरम। इनका दो कैपिटल होता है। मैं आपको फिर से बता दूं, कनिष्क के समय में दो कैपिटल होता है, एक तो होता है मथुरा और दूसरा होता है पुरुषपुरम, ठीक है। आगे चलते हैं और भी पढ़ते हैं। देखिए क्या लिखा है, कनिष्क का एम्पायर कहाँ से कहाँ तक फैला होता है। देखिए आप इस डायग्राम में देखेंगे तो समझ जाएंगे। देखिए ये जो ग्रीन में आपको दिखाई दे रहा है, ये पूरा ग्रीन में, ये ठीक है, ये जो ग्रीन में आपको पूरा दिखाई दे रहा है ये क्या है, ये एम्पायर है कनिष्क का, ठीक है। देखिए इसमें लिखा क्या है, कनिष्क का एम्पायर बहुत ही विशाल था, ठीक है। ये कहाँ से कहाँ तक फैला था, यह दक्षिण में फैला था उज्बेकिस्तान और ताजिकिस्तान, और उत्तर में फैला था कहाँ तक, अमू दरिया नदी जो है जहाँ तक फैली थी वहाँ तक, ठीक है। और साथ ही साथ यह मथुरा जो उत्तर दक्षिण पूर्व में आता है, ठीक है, यहाँ तक इनका क्या है, इनका पूरा साम्राज्य फैला हुआ था। ये यह मालूम है, ये घटनाएं जो हैं यह एक जगह पे लिखी हुई थी, ठीक है, रबतक इंस्क्रिप्शन में। रबतक इंस्क्रिप्शन कहाँ पे मिला है, ये अफगानिस्तान के एक जगह पे मिला है, ठीक है, अफगानिस्तान में मिला है ये। अफगानिस्तान में एक बहुत बड़ा शिलालेख है जिसका नाम है रबतक इंस्क्रिप्शन। वहाँ पर यह बताया गया है कि जो कनिष्क राजा थे kushan empire के, इन्होंने अपना एम्पायर पाटलिपुत्र तक फैला दिया था। कहाँ तक? पाटलिपुत्र तक फैला दिया था। पाटलिपुत्र के आगे भी एक जगह है श्री चंपा, जो बिहार के मुंगेर ज़िले में है आज के वर्तमान समय में, वहाँ तक इन्होंने अपना क्या किया था, अपना राज्य फैला दिया था। kushan empire इतने कुशल थे, ठीक है। देखिए यहाँ पे देखिए चंपा लिखा है, ये बिहार के मुंगेर ज़िले में आता है आज के समय में। इन्होंने यहाँ तक अपना साम्राज्य फैला दिया था। ये कहाँ लिखा है, ये रबता के इंस्क्रिप्शन में लिखा है जो अफगानिस्तान में पाया जाता है। इंस्क्रिप्शन मतलब उल्लेख हुआ, और ये पत्थर पर उल्लेख हुआ है। देखिए रबता इंस्क्रिप्शन का एक फ़ोटो है आपके सामने, ठीक है, जिसमें लिखा हुआ है, ठीक है, ये देखिए ये लिखा हुआ है, ठीक है। और देखिए यहाँ पे बताया गया है कि रबता का कहाँ पे, रबता का जो इंस्क्रिप्शन जो पत्थर है वो कहाँ पे पाया गया है, वह पाया गया है नियर सुर्ख कोटल इन अफगानिस्तान। देखिए I am sorry, देखिए यहाँ पर आप ये देखिए दिख रहा है, यहाँ पे देखिए लिखा है रबता कहाँ पे पाया गया है, नियर सुर्ख कोटल इन अफगानिस्तान, ठीक है। तो इन्होंने अपना साम्राज्य कहाँ तक फैला दिया था, तुज, तुर्क, जो, जो तुज, तुर्किस्तान जो है, I am sorry, देखिए यहाँ पे लिखा है उज्बेकिस्तान जो है, कहाँ से कहाँ तक, उज्बेकिस्तान से लेकर पाटलिपुत्र जो मगध का जो राजधानी था उसके आगे जो मुंगेर है, मुंगेर से लेकर उन्होंने उज, उज्बेकिस्तान तक, तजिकिस्तान तक उन्होंने अपना एम्पायर फैला दिया था। इतना दूर तक इन्होंने अपना एम्पायर फैलाया था, ठीक है, जिसके कारण यह उस वक्त के बहुत ही बड़े सम्राट बने हुए थे, जिनका नाम kushan empire में बहुत ही इज्जत और सम्मान के साथ लिया जाता है, ठीक है। देखिए kushan empire के जो कनिष्क हुआ थे, कनिष्क हुए थे, उन्होंने अपने समय में सिक्का, सिक्का चलाया था जो प्योरली गोल्ड होता था, ठीक है। देखिए ये जो है इसमें बुद्ध की प्रतिमा आपको दिखाई दे रही है, ठीक है।
ओके, आगे चलते हैं। देखिए कॉइन जो है ये पूरे सिक्के जो हैं ये सोने के हैं, ठीक है, जो उस वक्त के चले थे, ठीक है। और सिक्कों के बारे में दो तीन चीज़ें यहाँ पर जानना ज़रूरी है जो इसमें लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है, जो सिक्के थे उस पर कौन-कौन सी भाषा लिखी हुई थी, उसमें यूनानी भाषा, बैक्ट्रियन भाषा, ठीक है, और ईरानियन भाषा लिखी हुई थी, ठीक है। ये बैक्ट्रियन जो है, ये बैक्ट्रियन कहाँ पे आता है आपको मैं बता दूँ। ये बैक्ट्रियन पार्ट जो है उस समय में बैक्ट्रियन कहा किसको जाता था, बैक्ट्रियन जो है ये कहा जाता था हिंदू कुश रीजन से लेकर अमू दरिया नदी के बीच में जो जगह आता था उस पार्ट को क्या कहा जाता था, बैक्ट्रिया पार्ट कहा जाता था। और वहाँ पे एक भाषा निकली हुई थी बैक्ट्रिया, बैक्ट्रिया लैंग्वेज। यह लैंग्वेज में इसको इस कॉइन पे मुद्राएँ को, मुद्राओं को छपा, छापा गया था, ठीक है। और साथ ही साथ इस पे बहुत सारे देवी देवताओं के चित्र भी रहते थे, जिसमें से कुछ भारत के हिंदू देवी देवताओं के चित्र होते थे, कुछ यूनानी देवताओं के चित्र होते थे, कुछ ईरानियन देवी देवताओं के चित्र होते थे और सुमेरी एलामाइट देवी देवताओं के भी चित्र हुआ करते थे। यानी कि ऐसा कोई फिक्स नहीं कि एक ही देवी देवता के चित्र होते थे या बहुत सारे देवी देवताओं के चित्र बनाते थे, छापते थे सिक्कों पर। इससे ये मालूम पड़ता है कि, हाँ मालूम पड़ता है कि कनिष्क के समय में सहिष्णुता का पालन होता था। इसका मतलब कि सभी के देवी देवताओं का सम्मान किया जाता था, ठीक है। आगे चलते हैं, एक और भी बात देखते हैं कनिष्क के बारे में जो इम्पोर्टेंट है और इसमें से एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आता है क्वेश्चन, कनिष्क एंड Buddhism. देखिए कनिष्क एंड Buddhism के बारे में देखिए क्या बताया गया है। कनिष्क के समय में, कनिष्क के समय में ही फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ था। कनिष्क के समय में क्या हुआ था, फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ था। और ये कहाँ हुआ था ये भी सब हमको जानना जरूरी है। देखिए यहाँ पे आपको बताया गया है, यह है फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ था कश्मीर के कुंडलवन में, ठीक है। और इसके जो अध्यक्ष थे, इसके जो मेन ऋषि थे वह थे वासुमित्र, और जो डेप्यूटी जो, जो उनसे छोटे ऋषि थे वह थे अशोक, अश्वघोष, जिसके अंडर में यह काउंसिल संपन्न हुआ था। और इसके संरक्षक कौन थे, इसके संरक्षक थे कनिष्क, किंग कनिष्क, जो Kushan Empire के थे। और इन्हीं के समय में ही जो Buddhism है वह दो भागों में बटा था। इन्हीं के समय में Buddhism दो भागों में बटा था, एक था महायान और दूसरा था हीनयान। याद रखिएगा कनिष्क एम्पायर में जब फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल कश्मीर के कुंडलवन में हुआ था, उसमें दो ऋषियों ने अध्यक्षता की थी। जो बड़े ऋषि थे उनका नाम था वासुमित्र और जो छोटे ऋषि थे उनका नाम था अश्वघोष। इनके ही समय में Buddhism जो है दो पार्ट में बढ़ गया था, महायान और हीनयान। बड़े बड़े एग्जाम में जब आप एक क्वेश्चन, जब भी आप एग्जाम देने जाते हैं तो उसमें एक ऑप्शनल क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछा जाता है कि Buddhism दो पार्ट में डिवाइड हुआ था, वो कौन से काउंसिल में हुआ था, तो याद रखना चाहिए कि वह फोर्थ काउंसिल में हुआ था। या फिर ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं कि Buddhism जो है वह दो पार्ट में डिवाइड हुआ था, लेकिन किसके पेट्रोनेज में डिवाइड हुआ था, तो किसके पेट्रोनेज में, किसके संरक्षता में ये डिवाइड हुआ था, ये हुआ था कनिष्क के संरक्षता में डिवाइड हुआ था। और किसके अध्यक्षता में, तो अध्यक्षता में हुआ था वासुमित्र और अश्वघोषा। तो ये तो फोर्थ काउंसिल हुआ, लेकिन आपको यह पता है कि फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल कब हुआ था? फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल किसके अंडर में हुआ था? फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ था अजातशत्रु के अंगरक्ष, संरक्षता में, ठीक है। अजातशत्रु किसके पुत्र थे? बिंबिसार के, ठीक है। और इसके अध्यक्ष कौन थे? इसके अध्यक्ष थे महाकश्यप, ठीक है। सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल कब हुआ था? यह हुआ था कालाशोक के पेट्रोनेज में, संरक्षता में, ठीक है। ये नागवंश के थे, ओके। और ये इनकी अध्यक्षता की थी सबकामी ने। और थर्ड काउंसिल कब हुआ था? थर्ड काउंसिल हुआ था अशोक के अंडर में, ठीक है, पाटलिपुत्र में, ओके, जिसके अध्यक्ष कौन थे? Moggaliputta Tissa, okay. First Buddhist council हुआ था मगध की पहली राजधानी राजगीर में। सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ था मगध की दूसरी राजधानी वैशाली में। थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल में हुआ था ये पाटलिपुत्र में, जो मगध की तीसरी राजधानी थी। याद रखिएगा, सबके समय में राजधानी उन्होंने खुद चेंज की थी, इसके कारण क्या हुआ था, राजधानी हर बार अलग अलग हुई, ओके। और फोर्थ काउंसिल कहाँ पर हुई? कुछ कश्मीर के कुंडलवन में, ओके। चलिए देखिए, आपको पता चल गया होगा फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल में क्या हुआ था। महा जो Buddhism है वो दो भागों में डिवाइड हो गया, किसमें किसमें? महायान और हीनयान में। महायान और हीनयान में फ़र्क क्या है? देखिए, जो महायान होते हैं वह क्या करते हैं, वह बुद्ध जो लॉर्ड बुद्धा हैं, जो बुद्धा हैं गौतम बुद्ध, उनको भगवान की तरह पूजा जाता है और उनकी मूर्ति की पूजा की जाती है। लेकिन हीनयान जो है वह क्या करते हैं, वह बुद्ध जो गौतम बुद्ध है उनके सिद्धांतों को अपनाते हैं और उनकी मूर्ति की पूजा नहीं करते हैं, ठीक है। यह महायान और हीनयान में मेन अंतर है, ठीक है। आगे चलते हैं, देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, the new division of Buddhism Mahayana originated in this council. देखिए इस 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 बार में जो Buddhism का फोर्थ काउंसिल हुआ था, इसमें क्या हुआ, इसमें महायान और हीनयान दो ग्रुप पैदा हुए, जिसमें महायान क्या हुआ, यह इस काउंसिल में ओरिजिनेट हुआ और इस ग्रुप के मॉन्क्स जो हैं, भिक्षु जो हैं, इनको कहाँ भेजा गया, तिब्बत और चाइना में भेजा गया महायान के प्रचार के लिए, ठीक है। इसके साथ ही क्या किया गया था, इसके साथ ही कनिष्क ने एक स्तूप भी बनाया था जो बहुत ही मॉन्यूमेंटल स्मारणीय स्मारकीय स्तूप है, जो आज के समय में कहाँ पे आता है, यह आता है पाकिस्तान के पेशावर में, जिसका आज नाम जो है, आज के समय में इसका नाम है शाजी की धेरी। क्या नाम है? शाजी की धेरी, ठीक है। देखिए ये जो कनिष्क के द्वारा बनाया हुआ बौद्ध स्तूप है, ये आपके सामने दिखाई दे रहा है, ये पाकिस्तान के पेशावर में है, जो बहुत ही लंबा चौड़ा है, ठीक है। और क्या लिखा है, इनके समय राज दरबार में बहुत ही बड़े-बड़े और अहम लोग थे, जिनका पहला नाम आता है अश्वघोष, जो उस समय के बहुत बड़े दार्शनिक थे, ठीक है। और ये महायान बुद्धिस्ट स्कॉलर थे, ठीक है। इन्होंने संस्कृत साहित्य बहुत बड़े-बड़े वॉल्यूम में, बहुत सारे वॉल्यूम में लिखी थी, जिनका नाम आज के समय में बहुत ही फेमस है और इस पर क्वेश्चन भी आते हैं। अश्वघोष ऋषि ने कौन-कौन से संस्कृत साहित्य लिखे थे, उसका नाम है बुद्धचरित, क्या नाम है, बुद्धचरिता, सूत्र अलंकार और सौंदर्ना, सौदर्ना, सौंदरा, सौदर्नानंद, क्या नाम है, सौदर्ना, सौदर्नानंद, ठीक है। देखिए और क्या लिखा है, वासुमित्र, जिन्होंने फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल कराई थी, जिनके दस्ता में जो फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ था, उन्होंने क्या किया था, उन्होंने बहुत सारे आ, आ, क्या कहते हैं, बहुत सारे चीज़ों को कंपाइल किया था। इसका मतलब होता है बहुत सारे सूचनाओं को संग्रह करके उसे संयोजित करना, ठीक है। इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करो और कलेक्ट करने के बाद उसको अरेंज करो और अरेंज करने के बाद उसकी एक बुक बना दो। तो उन्होंने ऐसे बहुत सारे इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करके एक बुक बनाई थी जिसका नाम था क्या, महावी भाषा, ठीक है। नागार्जुन ने भी एक बुक लिखी थी फिलोसफी, फिलोसफी के ऊपर, वैसे तो उन्होंने बहुत सारी बुकें लिखी थी, ठीक है। और इनके समय में एक बहुत ही बड़े फिजिसिस्ट मौजूद थे जिसका नाम था चरक। बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट। आप अगर नीट या नीट का एग्जाम अगर दिए होंगे बायोलॉजी का कहीं पे भी, तो चरक का नाम आता है, ठीक है। चरक जो है, चरक ने आपके बारे, आपको बता दूं चरक के बारे में, चरक जो है, चरक जो है उन्होंने पहली बार ऑपरेशन किया था। क्या किया था? ऑपरेशन किया था, ये आपको मालूम होना चाहिए, ठीक है। चरक बहुत ही फेमस फिजिशियन थे, ठीक है। और उनके समय में एक बहुत ही बड़े वा-, वास्तुकला के या फिर कह सकते हो बहुत सारे बिल्डिंगों के निर्माण करने वाले एक बहुत ही बड़े बिल्डर मौजूद थे जिसका नाम था क्या, अजीला सीम। क्या नाम था? अजीला सीम। ये मौजूद थे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इसके साथ ही साथ में अ, कनिष्क ने एक और काम किया था, इन्होंने गंधार आर्ट, गंधार आर्ट बनवाए थे। गंधार आर्ट क्या है? यह इंडो ग्रीक स्टाइल का होता है और इसमें क्या किया जाता था, नई नई मूर्तियां बनाई गई थी, किसके, बुद्ध के और बोधिसत्व के। ये याद, ये बोधिसत्व क्या है, इसका अर्थ क्या होता है, देखिए बोधिसत्व का मतलब यह है कि जैसे बुद्ध जो हैं, गौतम बुद्ध, गौतम बुद्ध जब बुद्ध ज्ञान को प्राप्त नहीं हुए थे, देखिए आपके सामने मूर्तियां हैं, गौतम बुद्ध जब बुद्ध ज्ञान को प्राप्त नहीं हुए थे तो उस वक्त वो आम इंसान थे। तो जो आम इंसान होता है, आज के समय पे भी जो आम इंसान है, आम इंसान और बुद्ध के बीच में फ़र्क क्या है? फ़र्क यही है कि बुद्ध ने, बुद्ध जो है वो ज्ञान, ज्ञान प्राप्त कर लिए थे और जो आम इंसान है उसको ज्ञान की प्राप्ति नहीं हुई है। तो जब तक इंसान को ज्ञान की प्राप्ति नहीं हुई होती है और ज्ञान को प्राप्त करने का इच्छुक होता है तो उसे कहते हैं बोधिसत्व। और जब वह ज्ञान को प्राप्त कर लेता है तो वह क्या बन जाता है, वह बुद्ध बन जाता है। तो बोधिसत्व और बुद्ध में यही फ़र्क है। तो जो कुषाण, kushan empire के कनिष्क राजा थे, उन्होंने बहुत सारे स्टैचू बनाए, जिसमें स्टैचू क्या थे, गौतम बुद्ध के भी थे और बोधिसत्व के भी थे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। कनिष्क को अशोका सेकंड कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इन्होंने, इनका जो एम्पायर था बहुत ही वास्ट और विशाल था और इसके साथ ही साथ में उन्होंने Buddhism का प्रचार किया था, जिसके कारण इनको अशोका द्वितीय कहा जाने लगा, ठीक है। और ये कहा जाता है कि वह समय जब उन्होंने राजगद्दी पे विराजमान हुए थे, कौन? कनिष्क जब राजगद्दी पर विराजमान हुए थे 78 सीई में, मतलब 78 सीई का मतलब क्या होता है? देखिए आपको यहाँ पे एक चीज़ समझना पड़ेगा, 78 सीई होता क्या है, साका एरा तभी आप समझ पाएंगे। देखिए क्या होता है, जब मेरी बात को ध्यान से सुनेगा, जब जीसस क्राइस्ट का जन्म होता है, क्या जब जीसस क्राइस्ट का जन्म होता है तो उसको क्या कहा जाता है, उसको क्या कहा जाता है, उसको कहा जाता है एडी। क्या कहा जाता है?
एडी। एडी का मतलब क्या होता है? एडी का मतलब होता है in the year of Lord. क्या होता है? In the year of Lord, मतलब भगवान के जन्म का समय। देखिए अंग्रेज लोग जो हैं या फिर कैसे को क्रिश्चियन लोग जो हैं, उसको वे लोग जीसस क्राइस्ट को अपना गॉड मानते हैं, ठीक है। और वे जिस वक्त जन्म लिए थे उसको कहा जाता है AD, Anno Domini, in the year of Lord. तो जीसस क्राइस्ट के जन्म के पहले का जो भी समय है उसको कहते हैं बी सी ई। क्या कहते हैं? बी सी ई, मतलब बिफोर कॉमन एरा या फिर बिफोर क्राइस्ट एरा, मतलब क्रिस्ट के जन्म, क्राइस्ट के जन्म के पहले का युग। और जो, जो समय जो जीसस क्राइस्ट के जन्म के बाद का है, ठीक है, जो जीसस क्राइस्ट जब पैदा हो जाते हैं उसके बाद के जो भी समय है उसको कहते हैं कॉमन एरा। क्या कहते हैं? कॉमन एरा, सी ई, ठीक है। तो समझ में आया? देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, ये बात आप समझ गए ना। देखिए अब आप देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, the year that Kanishka ascended the throne, वह समय जब कनिष्क गद्दी पर विराजमान होते हैं तो उसे क्या कहा जाता है? उसको साका एरा की शुरुआत कहा जाती है। साका एरा का मतलब होता है शक संवत। शक संवत क्या होता है? हमारे भारत का क्या है वो कैलेंडर है। देखिए भारत के कैलेंडर में जो बारह महीने हैं, बारह महीनों के नाम क्या हैं क्या आप बता सकते हैं? बारह महीनों का नाम जनवरी फरवरी नहीं है, ये अंग्रेजी कैलेंडर के हिसाब से है। भारतीय वर्ष के, भारतवर्ष के हिसाब से जो बारह महीने हैं उनका नाम है चैत, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, सावन, भादो, अश्विन, कार्तिक, मार्गशीर्ष, पौष, माघ और फाल्गुन। यह नाम असली हैं, ठीक है। तो देखिए कहा ऐसा जाता है कि जब जीसस क्राइस्ट पैदा हो गए थे तो उसके अठहत्तर साल बाद, कब? सतहत्तर साल बाद जब अठहत्तरवां वर्ष आता है तो उस वक्त में शुक्ल संवत यानी भारतवर्ष का कैलेंडर का निर्माण हुआ था, ऐसा कहा जाता है। मेरी बात सुनिए ध्यान से, ठीक है। उसके बाद एक और चीज़ यहाँ पे लिखा है, वह लिखा है विक्रम एरा। विक्रम एरा क्या है? विक्रम एरा भी क्या है? विक्रम संवत है। संवत का मतलब होता है वर्ष, ठीक है। देखिए ये विक्रम संवत और शुक्ल संवत ये दोनों सेम टू सेम चीज़ें हैं। विक्रम संवत और शुक्ल संवत के अनुसार ही हमारा भारत का कैलेंडर बनता है। विक्रम संवत जो है, विक्रम संवत में भी बारह महीनों का नाम बिल्कुल सेम टू सेम है। बारह महीनों का नाम चैत, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, सावन, भादो, अश्विन, कार्तिक से लेकर फागुन तक जो बारह महीने हैं पूरे सेम टू सेम हैं, ठीक है। और इन बारह महीनों में पूरा दिन जो है वो तीन सौ पैंसठ आता है और लीप ईयर्स में तीन सौ छाछठ आता है, सब कुछ सेम है, ठीक है। और ज, जो ज, ये जो इंग्लिश अंग्रेजी वर्ष का कैलेंडर होता है, यह है जब जीसस क्राइस्ट जब पैदा हुए थे तो उस वक्त के समय से ये लोग इंग्लिश कैलेंडर को मानते हैं, ठीक है। आज के समय पे जैसे देखिए क्या चल रहा है, दो हज़ार बीस चल रहा है, ठीक है। तो शुक्ल संवत बना था कब? ये बना था जो जीसस क्राइस्ट पैदा हुए थे उसका अठहत्तर साल बाद, तो अठहत्तरवें वर्ष में शुक्ल संवत बना था। तो मतलब यह जीसस क्राइस्ट के पैदा होने के अठहत्तर साल बाद बना था। तो अगर हम लोग मान लेते हैं कि अंग्रेजी वर्ष के हिसाब से आज जो है, जब जीसस क्राइस्ट आज के दो हज़ार बीस साल पहले पैदा हुए थे, तो शुक्ल संवत कब आया था? यह आया था जीसस क्राइस्ट के पैदा होने के अठहत्तर साल बाद। तो आज कितना साल हो गया शुक्ल संवत को? आज हो गया 2020 में से अठहत्तर माइनस कर लीजिए उन्नीस सौ बयालीस, ठीक है। और विक्रम संवत जो है, विक्रम संवत जो है वह जीसस क्राइस्ट के पैदा होने के पहले ही बन चुका था। वह बन चुका था उनके सत्तावन साल पहले ही। कब? सत्तावन साल पहले ही बन चुका था, ठीक है। तो अगर आपको ये जानना है कि उसको कितना वर्ष हो गया है विक्रम संवत के कैलेंडर को, तो 2020 में सत्तावन जोड़ दीजिए, जितना आएगा 2077, मतलब 2077 वर्ष हो गया है विक्रम संवत के कैलेंडर को। देखिए चैत कब आता है, मैं आपको बस इतना ही बताते बता के समाप्त करता हूँ अपना वीडियो। जो चैत है वह चैत आता है 22 मार्च से लेकर 20 अप्रैल, जो अंग्रेजी वर्ष के हिसाब का कैलेंडर है, 22 मार्च से लेकर 20 अप्रैल के बीच का समय जो है वह चैत है। और उसके बाद बाकी जितने भी दिन आते हैं वैशाख से लेकर भाद्रपद सब 31 दिन के होते हैं। और, और भाद्रपद के बाद महीना आता है अश्विन, अश्विन से लेकर फागुन के बीच का समय 30 दिन का होता है, ठीक है। तो ये जो 30 दिन होते हैं ये सब पूरे क्या है, ये भाद्रपद के बाद अश्विन आने वाला, अश्विन से लेकर फागुन के बीच के सभी जितने भी महीने सब 30 दिन के होते हैं। सब मिलाकर क्या होता है, सब कुछ सेम टू सेम है, आगे पीछे है। बस यही है कि जनवरी फरवरी मार्च, फरवरी और मार्च के, सॉरी मार्च और अप्रैल के बीच का जो समय है वह चैत कहलाता है शुक्ल संवत के हिसाब से। बस यही समझ लीजिए। आप और अंदर जाना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट में लिखिएगा, मैं आपको अच्छे से वीडियो बना के दूंगा। Okay, thank you.